नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज इस वीडियो में हम लोग शुरू करेंगे कंप्यूटर नॉलेज पार्ट वन। ये कंप्यूटर नॉलेज हमें कई प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है, जैसे कि SSC, IBPS clerk, IBPS PO, RBI assistant, IBPS SO, RRB, CTET, TET, BEd, SCR, UPSC, UP Lekhpal, अन्य जितनी वैकेंसियाँ आती हैं जिसमें कंप्यूटर नॉलेज मांगा जाता है उसमें सभी में उपयोगी होगा। आज हम प्रैक्टिस करेंगे पार्ट वन में, जिसमें केवल पाँच पचास क्वेश्चन है। बाकी हम अन्य पार्ट लाएंगे, उनमें हम पाँच सौ से लेके हज़ार तक चलेंगे। चलिए तो हम आज का ये पार्ट शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा कि आप लोगों ने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक्स कर दें और अन्य अपने मित्रों के साथ शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट वन। पहला क्वेश्चन है हमारा, इंटरनेट के पते में पद एच टी पी पी का सही विस्तृत विवरण क्या है? A higher text transfer protocol, B higher transfer text protocol, hybrid text transfer protocol, hyper text transfer protocol. Answer है D hyper text transfer protocol. Next question हमारा है, वन गीगाबाइट में कितने बाइट के बराबर होता है? ए एक हज़ार चौबीस के बी, बी एक हज़ार चौबीस एम बी, सी एक हज़ार चौबीस जी बी, डी एक हज़ार चौबीस टी बी। आंसर है बी एक हज़ार चौबीस एम बी। अगला क्वेश्चन है हमारा, कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं ए क्रोमियम से, बी आयरन ऑक्साइड से, सी सिल्वर से, डी सिलिकॉन से। आंसर है डी सिलिकॉन से। अगला क्वेश्चन, किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा का प्रयोग कौन सी होती है? A basic, B Java, C Logo, D pilot. Answer है लोगो, सी लोगो। अगला क्वेश्चन है, एक मेगाबाइट एमबी कितने बाइट के बराबर होते हैं? ए एक हज़ार चौबीस के बी, बी एक हज़ार चौबीस एम बी, सी एक हज़ार चौबीस जी बी, डी एक हज़ार चौबीस टी बी। आंसर है ए एक हज़ार चौबीस के बी। अगला क्वेश्चन है, एक किलोबाइट कितने बाइट के बराबर होता है? ए एक हज़ार चौबीस बाइट, बी एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट, सी एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर है ए एक हज़ार चौबीस बाइट। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन इनपुट इकाई है? A mouse, B keyboard, C scanner, D इनमें से सभी। आंसर है डी इनमें से सभी। ये सभी इनपुट डिवाइसेस हैं। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सर्च इंजन नहीं है? A Google, B Yahoo, C Baidu, D Wolfram Alpha. हमारा आंसर है डी वॉल्फ्राम अल्फा, जो है कि एक सर्च इंजन नहीं है। बाकी ऊपर तीनों Google, Yahoo, Baidu search engine है। अगला क्वेश्चन, सीपीयू का पूर्ण रूप क्या है? Central processing unit, central problem unit, central processing union, इनमें से कोई नहीं। हमारा आंसर है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यानी कि ए सही है। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ए पाँच दिसंबर, बी चौदह दिसंबर, सी बाईस दिसंबर, डी दो दिसंबर। आंसर है डी दो दिसंबर। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? ए गणना करने वाला, बी संगणक, सी हिसाब लगाने वाला, डी परिगणक। आंसर है बी संगणक। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? ए उन्नीस सौ सतहत्तर, बी दो हज़ार, सी उन्नीस सौ पचपन, डी उन्नीस सौ साठ। आंसर है डी उन्नीस सौ साठ। अगला क्वेश्चन, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई? ए उन्नीस सौ उनचास, बी उन्नीस सौ इक्यावन, सी उन्नीस सौ छियालीस, डी उन्नीस सौ सैंतालीस। आंसर है सी उन्नीस सौ छियालीस।
अगला क्वेश्चन, सबसे पहला कंप्यूटर का नाम क्या था? A Atris, B ENIAC, C Tandy, D Novella. Answer है ENIAC, B ENIAC, E N I A C. ये पहला कंप्यूटर था। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है? A von Neumann, B J S Kilby, C Charles Babbage, D इनमें से कोई नहीं। आंसर है सी चार्ल्स बेबेज। अगला क्वेश्चन हमारा है, एक सुरहा निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रह रखने लायक छोटा सा होता है क्या कहलाता है? A mainframe computer, B notebook computer, C workstation, D PDA. Answer है नोटबुक कंप्यूटर, जिसे हम जनरल भाषा में लैपटॉप भी कहते हैं। लैप माने गोद और टॉप माने ऊपर, जो गोद में आ जाए उसे लैपटॉप या नोटबुक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कोडांतरक एक प्रोग्राम है, वह निम्नलिखित में से किससे का रूपांतरण है? ए मशीन से निम्न स्तर, बी निम्न स्तर से उच्च स्तर तक, सी उच्च स्तर से कोडांतरक तक, डी कोडांतरण से मनीष तक। आंसर है डी कोडांतरण से मशीन तक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मल्टी प्रोसेसिंग होती है। ए एक प्रोसेसर द्वारा, बी एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा, सी बिना किसी प्रोसेसर के, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर है बी एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा। एक से अधिक प्रोसेसर जब वर्क करते हैं उसे हम मल्टी प्रोसेसिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी है। A bubble memories, B floppy disk, C CD ROM, D core memories. Answer है सी सीडी रोम।
अगला क्वेश्चन, सीपीयू में कंट्रोल मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होते हैं? A micro, B processor, C output, D arithmetic logic. Answer है डी अर्थमेटिक लॉजिक। अगला क्वेश्चन, सीपीयू के एलयू में होते हैं? A RAM space, B register, C byte space, D इनमें से सभी। आंसर है बी रजिस्टर। अगला क्वेश्चन, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? A disk unit, B modem, C L U, D control unit. Answer है C A L U, arithmetic logic unit, जिसका प्रयोग हम कैलकुलेशन और लॉजिकल के लिए करते हैं, लॉजिक के लिए और कैलकुलेशन के लिए करते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन परिवर्तित करता है। A processor, B input device, C program, D protector. Answer है ए प्रोसेसर। अगला क्वेश्चन, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग हैं। A L U, control unit और RAM, A L U, control unit और register, C cache, control unit और रजिस्टर, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर है B A L U, control unit और रजिस्टर। अगला क्वेश्चन है, सीपीयू और इनपुट आउटपुट के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कौन नियंत्रित करता है? A control unit, B L U, C memory unit, D इनमें से कोई नहीं। आंसर है ए कंट्रोल यूनिट। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है। ए डेटा डिलीट करता है, बी इनवॉइस बनाता है, सी गणनाएँ और प्रोसेसिंग करता है, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर है सी गणनाएँ और प्रोसेसिंग करता है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कंप्यूटर एक बुनियादी कार्य नहीं है? ए डाटा को प्रोसेसिंग करना, बी टेक्स्ट को स्कैन करना, सी इनपुट को स्वीकार करना, डी डाटा को स्टोर करना। आंसर है बी टेक्स्ट को स्कैन करना। अगला क्वेश्चन, परिचालन संपन्न करता है? A algorithm, B arithmetic, C A S C I I ASCII से बोलते हैं, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर है बी अर्थमेटिक। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर में अधिक अधिकांश प्रोसेसिंग किसमें होती है? A motherboard, B memory, C CPU, D RAM. Answer है सी सीपीयू। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? A processing, B understanding, C imputing, D outputting. Answer है बी अंडरस्टैंडिंग। कंप्यूटर अपने आप ही कोई काम अंडरस्टैंडिंग नहीं करता है, उसमें कमांड दिया जाता है तो वो आगे उसको प्रोसेस करता है, या फिर इम्प्यूटिंग करेगा या फिर आउटपुटिंग करेगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, हम अगले क्वेश्चन की तरफ से बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश करना चाहेंगे कि प्लीज़ आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें और बेल वाला एक आइकन ज़रूर प्रेस करें। मैं इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो लाता रहूँगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? ए इंटेल, बी विशेष कार्य card, C RAM, D CPU. Answer है डी सीपीयू। अगला क्वेश्चन, माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे क्या कहते हैं? A software, B microchip, C microchip, D सभी कथन सत्य हैं। आंसर है बी माइक्रोचिप। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम है? A memory, B data, C output, D input. Answer है सी आउटपुट। अगला क्वेश्चन हमारा है, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है? ए मेमोरी द्वारा, बी सीपीयू द्वारा, सी इनपुट और आउटपुट द्वारा, डी पेरिफेरल द्वारा। आंसर है हमारा बी सीपीयू द्वारा।
अगला क्वेश्चन, प्रोसेस्ड डाटा को कहते हैं? A output, B process, C input, D सभी। आंसर है हमारा बी प्रोसेस। हमारा अगला क्वेश्चन है, सीपीयू का मुख्य घटक है? A control unit, B memory, C arithmetic logic unit, D ये सभी। आंसर है ये सभी। ये सभी पार्ट सीपीयू के ही हैं। Control unit, memory, arithmetic logic unit सभी सीपीयू के ही पार्ट हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, कंप्यूटर की क्षमता है? ए निम्न, बी उच्च, सी सीमित, डी असीमित। हमारा आंसर है सी सीमित। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? ए मानव, बी कृत्रिम, सी शुद्ध, डी अन्य। बी कृत्रिम। अगला क्वेश्चन, मनुष्य की स्मरण शक्ति कंप्यूटर की तुलना में होती है? ए सामान्य, बी उच्च, सी निम्न, डी औसत। आंसर है ए सामान्य। अगला क्वेश्चन, मानव मन तथा कंप्यूटर में किसकी गति अधिक है? ए कंप्यूटर, बी मानव मन, सी दोनों में बराबर, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर है बी मानव मन। अगला क्वेश्चन, ईडीपी क्या है? A electronic data power, B electronic data personnel, C electronic data part, D electronic data processing. Answer है डी इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर में सूचना किसे कहते हैं? ए डेटा को, बी संख्याओं को, सी एकत्रित डेटा को, डी ये सभी। आंसर है सी एकत्रित डेटा को। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर में डेटा किसे कहा जाता है? ए चिन्ह को, बी संख्या को, सी दी गई सूचना को, डी चिन्ह एवं संख्यात्मक सूचना को। आंसर है डी चिन्ह एवं संख्यात्मक सूचना को। अगला क्वेश्चन, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? A memory, B storage, C CPU, D input output unit. Answer है सी सीपीयू।
अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? A algorithm, B input, C output, D calculations. Answer है बी इनपुट। अगला क्वेश्चन, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? ए गणना कार्य करना, बी डेटा का संग्रह करना, सी कंप्यूटर की कार्यप्रणाली, डी वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना। आंसर है डी वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना। अगला क्वेश्चन, एटीएम क्या होता है? ए बिना स्टाफ के नकदी देना, बी बैंकों के स्टाफ मुक्त युक्त काउंटर, सी बैंकों की शाखाएँ, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर है ए बिना स्टाफ के नकदी देना। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाने को क्या कहते हैं? A input, B data, C number, D सभी कथन सत्य हैं। आंसर है बी डेटा। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करते हुए प्रोसेस करता है। A computer, B cache, C processor, D इनमें से कोई नहीं। आंसर है सी प्रोसेसर। अगला क्वेश्चन, प्रथम गणना यंत्र है। A calculator, B difference engine, C abacus, D घड़ी। आंसर है सी एबेकस। मैं फिर आप लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा, जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। और इस पार्ट के अलावा अन्य पार्ट को भी देखें जिससे आप लोगों को संपूर्ण जानकारी मिल सके। धन्यवाद।